हेलो गाइस, तो मैं अभी अभी आ रहा हूं फिल्म Laal singh Chaddha नहीं देखकर। क्यों नहीं देखी? क्योंकि फिल्म ऑलरेडी फॉरेस्ट गंप की बिल्कुल डिट्टो कॉपी है। 1994 में आई थी पिक्चर और अगले साल इसको 6 ऑस्कर अवार्ड मिले थे। उससे Aamir khan ने अपने आप की तुलना करने की कोशिश करी है, जो कि बेहद नालायकी का काम है। कसम से बता रही हूं दोस्तों, आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो उन लोगों को जिन लोगों ने बॉलीवुड बॉयकॉट का नारा लगा रखा है, जिन लोगों ने बॉलीवुड बॉयकॉट हैशटैग दिन रात चला के रखते हैं, और जिन लोगों ने boycott Aamir Khan, boycott Aamir Khan, sorry Kareena Kapoor, boycott nepotism जिन लोगों ने चलाया है, बहुत ही बढ़िया है। पिक्चर में कुछ भी नहीं है बिल्कुल भी देखने लायक ऐसा सच। अगर आपको कहानी की बात करूं तो खाली ऐसे आंखें बड़ी करके और ऐसे कार्टून सी शक्ल बना के जैसे उसने पीके में कर रखी थी, ऐसे कान खड़े कर लिए और यूं, और पूरी पिक्चर में ऐसे भोला बनने की कोशिश करी जैसे तो मुझे कुछ पता ही नहीं है, मैं तो दुनियादारी से बिल्कुल ही अनजान हूँ। ये बहुत ही गंदी, बहुत ही ज्यादा गंदी एक्टिंग आप लोगों को देखने को मिलेगी, क्योंकि इसका ऑलरेडी एक अच्छा वर्जन शायद आप लोगों ने फिल्म पीके में देख लिया है। तो ये पिक्चर आप लोगों को बिल्कुल भी अट्रैक्ट नहीं कर सकती। खाली ये पिक्चर उन गवार लोगों को अट्रैक्ट करेगी जिन लोगों ने शायद से फॉरेस्ट गंप देखी ही नहीं है, जो जो लोग Aamir khan के बहुत ही ज्यादा कट्टर फैन है, शायद ये मूवी उन लोगों को अच्छी लग सकती है जिन लोगों को मूवी के बारे में कोई नॉलेज ही नहीं है कि मूवी कैसी होनी चाहिए, फुली रीमेक है, एक्टिंग किस प्रकार की होनी चाहिए, एक्सप्रेशंस क्या है, मतलब सिर्फ ये मूवी उन लोगों को अच्छी लगेगी। अदरवाइज जिन लोगों ने फॉरेस्ट गंप देखी है, टॉम हैंक्स की मूवी है, बहुत सिंपल सादगी से बनाई हुई मूवी है गाइज, लिख के ले लो आप एक बार वो मूवी देखना जरूर, आप एक बार वो मूवी देख लेना, उसके बाद आप ट्रेलर भी देखोगे ना आप इस पिक्चर का, तो आपको शायद ट्रेलर भी पसंद नहीं आएगा, क्योंकि बिल्कुल बिल्कुल कॉपी सीन बाय सीन करने की कोशिश करिए, लेकिन सीन देखने के बावजूद भी इस बंदे से टॉम हैंक्स की करोड़ों मीलों दूर तक भी बराबरी नहीं हो पाई है। कहने को ये कि आ, मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है, मैं सबसे अच्छा काम इस पिक्चर में, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है, ये सब झूठ बातें हैं अपनी फिल्म को प्रमोट करने के लिए। पिक्चर बिल्कुल भी बिल्कुल भी आप लोगों को पसंद नहीं आएगी जिन लोगों ने खास करके फॉरेस्ट गंप देखी है, जिन लोगों ने पीके भी देखी है, उन लोगों को शायद Aamir khan का और थोड़ा सा एडवांस वर्जन देखने को मिलेगा कि ऐसे बड़े बड़े दोबारा कान करके और फिर ऐसे बट्टे सी आंखें करके बड़ी, क्योंकि मेरे पास तो इतना बेकअप नहीं है, ऐसे पतली ना करके ऐसे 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 आ वो मैं मैं आप लोगों को करके दिखा नहीं सकता था, वरना मैं मैं आ, आ, आप लोगों को सच बताऊं तो मैं शायद आ, थोड़ा सा आप लोगों को इस पिक्चर के बारे में करके दिखा, मैं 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 Laal singh Chaddha, लाल सिंह, हाँ मैं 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 हूँ Laal singh Chaddha, हाँ मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ। तो ये चुतियागिरी की पिक्चर आप लोगों को बिल्कुल भी देखने की जरूरत नहीं है। अपने पैसे बचाओ भाई। जो इंसान ये बोलता है कि शिवलिंग पे दूध मत चढ़ाओ, उस पैसे से किसी गरीब को खाना खिलाओ, भाई अपने पाँच सौ हजार रुपये बचाओ और उस पैसे से किसी गरीब को खाना खिलाओ, कोई दान पुण्य का काम करो। पिक्चर तो धेले की नहीं है यार, पिक्चर तो धेले की नहीं है। बहुत ही गंदी एक्टिंग, बहुत ही गंदी स्टोरी की तो खैर मैं नहीं बोलूंगा क्योंकि स्टोरी तो उन्होंने ऑलरेडी रीमेक उठा रखी है। इंडियन आर्मी में एक ऐसा बंदा जिसके अंदर दिमाग कम है, इंडियन आर्मी ऐसे बंदे को कभी लेगी क्या? कुछ भी फालतू की चीज दिखा रखी कि मतलब चलो स्टोरी लाइन पे नहीं जाते कि चलो फिक्शन है यार कि इंडियन आर्मी में चला जाता है, ऐसे करता है वैसे करता है, भाई कोई नहीं लेता। फिजिकल टेस्ट में पहले नंबर पे बाहर है, इतने भी फुद्दू नहीं है इंडियन आर्मी वाले जो बंदे को ले लेंगे। वो एक स्टोरी उन लोगों ने बनाई थी, उसका रीजन ही कुछ अलग है, पर्पस ही कुछ अलग है। आप वो देखो और ये देखो, ये मत देखो, सॉरी वो देख लो आप। इतनी पुरानी मूवी 1994 की, कहां जाके साला 2022 में उसका रीमेक बना के उतार दिया। Fuck hell disgusting guys, super flop. Aamir Khan की एक और पिक्चर फ्लॉप। ये दिल्ली के पता नहीं कौन सी चिरांद है जो पिक्चर देखने के लिए जा रही है थोड़ी बहुत, बिल्कुल फटीक, जो सबसे दुनिया में खाली है, जो थिएटर में अपनी गर्लफ्रेंड के साथ मजे करना चाहते हैं, या जो रक्षाबंधन सोच रहे थे कि वेले बैठे क्या करें, चल यार एक पिक्चर ही देख डालते हैं। जिन लोगों को जिंदगी में कोई काम नहीं है, सिर्फ वो लोग ये पिक्चर देखने जा रहे हैं। Thank you so much guys, love you all. आप अपना पैसा बचाएं, अपने घर पे बैठे रहें, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you so much, love you all. Har Har Mahadev.